Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज बनाते हैं ये त्यौहारी स्पेशल थाली 40 से 50 मिनट के अंदर, जिसमें जाएगा ढाबा स्टाइल ये बहुत ही स्वादिष्ट पालक पनीर की सब्जी, बहुत ही यूनिक तरीके से बनती है और बहुत स्वादिष्ट लगती है। और इसी के साथ बनाएंगे तंदूरी रोटी, वो भी तवा में। और क्या-क्या बनाएंगे वीडियो पूरा ज़रूर देखें। तो सबसे पहले पालक पनीर बनाने के लिए यहाँ लिया है मैंने 500 ग्राम तक पालक है, जिसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब यहीं लेंगे बारीक कटी हुई दो प्याज और इसी के साथ दो टमाटर, कुछ इसमें काजू लेंगे, पाँच से छः कली लहसुन अदरक, इसकी फाइन प्योरी बना लेना है प्याज छोड़ के, बाकी जो प्लेट में चीज़ें इसकी प्योरी बना लेंगे। यहाँ एक कढ़ाई लेना है और कढ़ाई में ऐड करेंगे ये पालक और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको कवर करके दो मिनट के लिए रखेंगे हाई फ्लेम में। पालक को हल्का सा ब्लांच कर लेना है, हल्की सी सॉफ्ट कर लेना है। तो एक बड़े बर्तन में ठंडा पानी मैंने लिया है या बर्फ़ वाला पानी ले लीजिए और इसमें पालक डाल के, मतलब बॉईल की हुई पालक को डाल के ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद एक मिक्सर ग्राइंडर जार लेना है और इसमें ये ऐड करके फाइन सी प्योरी बना लेना है बिना पानी ऐड करे। अब मैंने यहाँ आगे की प्रोसेस के लिए लिया है एक कढ़ाई और इसमें लेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल से फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। गरम होने के बाद थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे, कुछ खड़े मसाले जैसे दालचीनी का टुकड़ा, लौंग, काली मिर्च ऐड कर देंगे। अब ये बारीक कटी हुई प्याज को ऐड करके मीडियम टू हाई फ्लेम में गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेना है। बीच बीच में स्टर करते जाइए और इस तरीके से धीरे धीरे प्याज का कलर अच्छे से मतलब परफेक्ट आ जाएगा और बढ़िया, जितनी अच्छी प्याज पक जाती है ग्रेवी में फ्लेवर बहुत बढ़िया उभर के आता है। अब यहाँ जो हमने टमाटर और काजू वाली प्योरी बना के रखी थी, लहसुन अदरक वाली, उसको ऐड कर देंगे, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसको हल्का सा पका लेंगे। अब इसी में कुछ पीसे हुए मसाले जैसे धनिया पाउडर जाएगा, बेसिक मसाले ऐड करना है, चुटकी भर हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अब ये सारे मसालों को मिक्स करके ना और ये पूरे मसाले अच्छे से पका लेना है, कवर करके रख देंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए। जब तक ये मसाले धीमे धीमे आँच पे पकते हैं ना, तब तक एक साइड पनीर को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ एक पैन लेना है और इसमें बटर या देसी घी ऐड करेंगे और इस तरीके से पनीर को रख के इसको फ्राई कर लेना है। तो आप चाहो तो फ्राई करके पनीर ऐड कर सकते हैं या कच्ची पनीर को भी ऐड कर सकते हैं, जैसा भी आपको पसंद हो। अगर आप इस तरीके से फ्राई करके ऐड कर रहे हैं तो आपको अलग-अलग से पनीर फ्राई नहीं करना पड़ता और ये पनीर फ्राई करने का बहुत ही बढ़िया तरीका है, जलती नहीं है पनीर इस तरीके से और बढ़िया सी फ्राई भी हो जाती है। अब इसको निकाल के ना और अब आप मन चाहे शेप में इसको कट कर लीजिए, जैसे भी आपको इसमें ऐड करना हो। तब तक कि ये जो मसाले हैं वो भी पक के अच्छे से रेडी हो जाते हैं।
अब यहाँ गैस की फ्लेम को हाई करके इसको अच्छे से और भून लेंगे मसालों को थोड़ा सा। और इसी में जो पालक की प्योरी है वो ऐड कर देंगे, हल्का सा पानी ऐड करेंगे, इसको मिक्स कर लेंगे। और इसी के साथ लगभग दो चम्मच तक घर के दूध की मलाई ऐड करना है और इसको भी मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी रखना है तो उसी हिसाब से थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिएगा और इसी में एक क्यूब्स बटर ऐड कर देंगे। ये सारी चीज़ें ऐड करने से पालक पनीर की जो सब्ज़ी होती है ना उसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। यहाँ थोड़ा सा गरम मसाला और जीरा पाउडर ऐड कर देंगे। अब ये सारी चीज़ों को मिक्स करते हैं और कवर करके आप इसको दो से तीन मिनट के लिए और पका लीजिए। पकाने के बाद अब यहाँ जो कटी हुई पनीर है वो ऐड कर देंगे और ऐड करके यहाँ स्वाद अनुसार नमक ऐड करते हैं। अब फिर से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। अब यहाँ कढ़ाई को कवर करके लगभग पाँच से सात मिनट के लिए धीमी धीमी आँच में पकने देते हैं। जब तक ये सब्ज़ी पक रही है तब तक हम पुलाव बना लेते हैं। तो यहाँ एक प्रेशर कुकर लिया है मैंने और मैंने बासमती राइस को ना दस मिनट पहले ही भिगो के रख दिया था। अब यहाँ लेंगे रिफाइंड ऑयल। गरम करने के बाद थोड़ा सा जीरा, लौंग, काली मिर्च, इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, तेज पत्ता ऐड कर देंगे। इनको हल्का सा पकाएँगे और जो बासमती राइस को मैंने धुल के रखा था ना भिगो के, वो इसमें ऐड कर देंगे। तो जब आप पुलाव बनाते हैं ना तो पुलाव वाले चावल को ना आप दस मिनट पहले ही इसको भिगो के रख दीजिए, जिससे बहुत खिला खिला बनता है। इसको मिक्स करते हैं और मिक्स करने के बाद डेढ़ गिलास तक इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि एक गिलास मैंने जिस गिलास से एक गिलास चावल लिया था उसी से मैंने लगभग डेढ़ गिलास तक पानी ऐड कर दिया है। वैसे तो सारी चीज़ें मैं अनुमान से ही बनाती हूँ, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनको आप मेजर करके ही बनाएँ तो परफेक्ट बनती है। नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे और कवर करके दो सीटी आने तक पकने देंगे। बढ़िया सा खिला खिला पुलाव बनता है। यहाँ ये सब्ज़ी भी बन के रेडी हो गई है, तो इसमें बढ़िया सा लगाना है तड़का। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है। लास्ट में आप इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया या थोड़ा सा कस्तूरी मेथी ऐड कर दीजिए, जिससे इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है, स्मेल बहुत बढ़िया आने लगती है। इसको मिक्स करते हैं, अभी साइड से रख देते हैं। इसमें लगाएँगे एक बढ़िया सा तड़का, लेकिन आपको मैं आगे दिखा देती हूँ। मैंने यहाँ खीर बनने के लिए रख दी थी जो कि पक गई है। लास्ट में इसमें बारीक कटे हुए बादाम ऐड करते हैं और ये जो सब्जी है ना इसको पलट लेते हैं इसमें, क्योंकि अभी हमें तड़का लगाना है। वैसे तो ये वैसे ही बहुत टेस्टी लगती है, लेकिन लास्ट में एक तड़का लगाएँगे तो और अच्छा टेस्ट निखर के आता है। जो बीच बीच में टाइम बचता है ना, इसी में हम मतलब एक एक चीज़ें बनाते जाते हैं, जिससे बहुत कम टाइम लगता है। यहाँ जो पैन में थोड़ा सा देसी घी बचा हुआ था, इसमें थोड़ा सा हींग, बारीक कटी हुई लहसुन ऐड करके हल्का सा पका लेंगे। इसी में लाल मिर्च सूखे हुए ऐड करेंगे और गैस को बंद करके लास्ट में काश्मीरी लाल मिर्च ऐड करके और ऊपर से इस तरीके से गार्निश कर देंगे। बढ़िया सा तड़का लग जाता है, जिससे बहुत ही बढ़िया स्मेल भी आती है और इसमें लहसुन का जो फ्लेवर आता है ना, वो भी बहुत ज़बरदस्त लगता है। तो ये पनीर की सब्ज़ी बन के रेडी हो गई, पुलाव भी बन गया, खीर भी बन गई है। अब यहाँ मैंने आटा भी लगा के रख लिया था। तो सारी प्रोसेस सिर्फ 40 से 50 मिनट के अंदर हो जाती है, अगर आप स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें करते हैं।
मैं आज बना रही हूँ खाने में तंदूरी रोटी, जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है। आप किस बिना किसी तंदूर के तवा में ही बहुत बढ़िया तंदूरी रोटी बना सकते हैं। बस इस तरीके से बेल लीजिए। मैंने थोड़े से लंबे साइज़ में बेला है। यहाँ एक पैन लेना है, थोड़ा सा गरम करेंगे और इसमें पानी रखेंगे, पानी डालेंगे। पानी बाकी का आप निकाल दीजिए, थोड़ा सा बस पानी लगा रहे, मतलब तवा गीला रहे। इस रोटी डाल के एक मिनट के लिए कवर कर देंगे और फिर पैन को उल्टा करके इस तरीके से डायरेक्ट आंच में ना, धीमी धीमी आंच में इस तरीके से तवा को घुमाते हुए रोटी को सेक लेना है। बहुत ही बढ़िया तंदूरी रोटी घर पे बन जाती है बिना तंदूर के और ये टेस्टी भी बहुत लगती हैं। तो इस तरीके से पनीर या कोई भी पनीर की सब्ज़ी या मशरूम की सब्ज़ी बनाए ना, तो ये तंदूरी रोटी उसके साथ बहुत बढ़िया जाती है। तो मैं यहाँ आपको एक और बना के दिखा देती हूँ, जिससे आपको और बढ़िया तरीका समझ में आ जाएगा। इस तरीके से धीमे धीमे आंच में तवा को लास्ट में उल्टा करके सेक लेना है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया बनती है। चलिए लगाते हैं एक मस्त सी थाली, जिसमें जाएगा सलाद। सलाद में इस टाइम मूली, गाजर सारी चीज़ें आई रही हैं। खट्टा मीठा दही, अगर आप इसमें चाहो तो थोड़ी सी बूंदी ऐड कर सकते हैं, बहुत बढ़िया फ्लेवर जाता है। और यहीं ये खीर भी बन के रेडी हो गई, जिसमें सिवई बनाई मैंने, बहुत ही फटाफट बन जाती है। कम टाइम में अगर बनाना है कुछ मीठा तो बढ़िया बन जाता है। बीच में जो टाइम बचता है उसी में मैंने बना लिया। ये पनीर की सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है अगर आप इस तरीके से बनाते हैं। पुलाव भी बहुत बढ़िया खिला खिला सा बना है। और मैंने उधर तंदूरी रोटी भी बना के रख ली है। गर्मा गर्म रोटी बना के इस तरीके से सब्जी में सर्व करें, मज़ा आ जाता है खाने में और त्यौहार स्पेशल हो जाता है। तो आप भी ट्राई करें। हम मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। अगर आपको इसको बनाने का तरीका पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, डिश को लाइक करें और लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें। फर्स्ट टाइम आए हैं मेरे चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching friends video. I hope आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। Thank you.